आज ना मैंने बहुत ही सिंपल सी fish curry बनाई है। इसे बनाने में मुश्किल से 30 मिनट लगते हैं और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसे आप रोटी या चावल दोनों के साथ खा सकते हैं। 700 ग्राम fish को हमने यहाँ पे मीडियम साइज़ के क्यूब्स में कट कर लिया है। एक कढ़ाई में तीन से चार चम्मच तेल डाल देंगे। मेथी दाना और जीरा का तड़का लगाएँगे। दो सूखी लाल मिर्च, दो टेबलस्पून लहसुन और एक टेबलस्पून अदरक का पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन को हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक स्लो टू मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। यहाँ पे मैंने जो fish ली है वो समंदर की है और हमारे यहाँ पे लोकल लैंग्वेज में इसे अपलूस कहा जाता है। अदरक लहसुन बहुत ही अच्छे से भून चुका था तो मैंने यहाँ पे डाल दी है मीडियम साइज़ के चार टमाटर और स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पे टमाटर जो है वो मैंने देसी लिए है, जिसमें खट्टापन बहुत ही ज़्यादा होता है। और इसे हमें स्लो फ्लेम पे ढक्कन लगा के पाँच से छः मिनट के लिए आराम से सॉफ्ट होने तक पकने देना है। और आप जब भी fish curry इस तरह से बनाएँ तो उसमें ऐसे टमाटर का यूज़ करें जो बहुत ही अच्छे से पक गए हो, लाल हो गए हो। इससे आपका fish curry का टेक्सचर जो है वो बहुत ही अच्छा आएगा। यहाँ पे हमारे टमाटर बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गए थे। मैंने इसे चम्मच से मैश कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर, दो टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, दो टेबलस्पून धनिया जीरे का पाउडर, हाफ अ टेबलस्पून गरम मसाला। सारे मसालों को स्लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से तेल छूटने तक भून लेंगे। अभी ना हमें यहाँ पे गरम पानी डालना है। मैंने यहाँ पे दो कप पानी का इस्तेमाल किया है। आपको ग्रेवी की कंसिस्टेंसी कैसी रखनी है उसके हिसाब से पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ग्रेवी में उबाल आने के बाद कम से कम इसे हम दो मिनट तक उबलने देंगे। इसके बाद हम इसमें fish डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हमें ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम पे 12 से 15 मिनट तक अच्छे से पकने देना है। तब तक ना मैं रोटियाँ बना के तैयार कर लेती हूँ। रोटी तो मेरी बन के तैयार है और यहाँ पे हमारी fish curry भी ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। आज मैंने देसी टमाटर यूज़ किए हैं, इसलिए इमली का पानी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। अगर आपने सादे टमाटर लिए हो तो आप इसमें नींबू या थोड़ी सी इमली डाल दीजिएगा, इससे fish curry का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। fish हमारी अच्छे से पक गई है। लास्ट में थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे और बस एक मिनट के लिए इसे हम उबाल लेंगे। अभी हमें ग्रेवी थोड़ी सी रनी लग रही है, लेकिन जैसे ही गैस बंद करके 10 मिनट इसे रहने देंगे, ग्रेवी में एक अच्छी सी बाइंडिंग आ जाएगी और हमारी fish curry की ग्रेवी जो है वो बहुत ही अच्छे से ठीक हो जाएगी। तो लीजिए, यहाँ पे हमारी fish curry तो बनके तैयार है। इसे हम गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। अब रोटी या चावल के साथ इसे लंच या डिनर में एंजॉय कीजिए। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching and keep sharing.